यहां हम जानेंगे क्या है रियल साइबर सेक्यूरिटी और कैसे करते हैं साइबर सेक्यूरिटी अक्सपर्ट बड़े-बड़े किसिस को सॉल्ट हलो एंड वेल्कम फ्रेंट स्वागत आप सभी का यूट्यूब चैनल मास्सीन एधिकल हैकिंग में और आज मैं आपको बताने वाला हूं मिस्टर रोबोट का सीजन वर्ण का सेकिंड और थर्ड एपिसोड के बारे में तो इसमें हम जानेंगे कि कौन सी टेक्निक्स का इस्त है तो कुछ टेक्निक्स को आज मैं एक्स्प्लेइन करने वाला हूं यानि कि सीजन टू पूरी की पूरी सीरीज में लेकर आँगा सीजन टू ठी फो जो भी है इनके सब पे हम बनाएंगे और इसके अंदर जो जो टेक्निक्स इस्तिमाल हुई है वो आपको जानने का मौका मिलेगा और एक अच्छी गुड न्यूस गाइस यह भी है कि चैनल पर बहुत जल्दी सारे कंटेंट्स वापस आ जाएंगे और डेफिनिटली कंटिन्यू आपको हम बहतरीन कंसेप्ट देने की कोसे से करेंगे आगे से पहले से भी बहतर जो चीज़ें वो आपको मिलेंग तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज की इस इंट्रेस्टिंग क्लास को एविन इफ यू आर इंट्रेस्टेड देन यू आल्सो चेक आर वेबसाइट मास्टर सिन एथिकल हैंग टॉट कॉर्ट कॉर्स तो गाइस मैं यहाँ आपको बताना चाहूंगा कि एपिसोड टू जो एक्सपर्ट करते हैं उन्होंने उनके पास कॉल गया और बोला कि आपके अकाउंट में थोड़ी प्राब्लम है तो इसलिए कुछ स्वाल करते हैं लेकिन उन स्वाल करने के बाद उनसे कुछ जरूरी चीज़े पूछ लेते हैं कि आपका जो एड्रस है वो यही है और दूसरा question पूछते हैं कि आपका जो पैट का नाम है वो क्या है तो इस तरह कि questions उनका नाम वगयरा match करके वो जो पूरा है brute force करने के कोसिस करते हैं उनके account पे लेकिन उन्हें कुछ भी हाथ नहीं लगता उसके बाद उन्हें पता चलता है कि उनका जो real name है उस बंदे का वो कुछ और है और वो उनका password आसानी से capture कर लेता है तो मतलब real name की वज़े से तो guys यहाँ पे एक खास चीज आप लोगों को बता चलती है कि खास चीज कि exactly आप लोगों को जो common passwords हैं उनका इस्तिमाल नहीं करना चाहिए यह एक बड़ी चीज जो आपको यहाँ पे बता चलती है secondly guys movie थोड़ा और आगे बढ़ती है और यहाँ पे जो बड़ी company होती है जिस पे cyber हमला हुआ होता है वो company के जो technical advisor होते हैं वो बुलाते है Mr. Elliot को यानि कि जो इस movie के अंदर main hero है और वो offer देते हैं कि आप हमारी company में हमारे साथ मिलकर काम करो लेकिन Mr. Elliot उनसे मना कर देते हैं अब उनका target होता है वही जो company का जो technical advisor होता है वही उनका target होता है और वो उसे अपने control में आने के लिए यानि कि उनके accounts पे वो control बनाने की courses करते हैं Mr. Elliot अलग अलग process से और धीरे धीरे उनने कुछ चीज़ें उनके बारे में पता चल जाती हैं उनके emails तक वो पहुँच जात कर उन्होंने बहुत simple चीज़े रखी हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि कहीं कोई उन्हें capture ना कर ले तो इसलिए अपने पूरे system को Mr. Elliot जो है वो break कर देता है मतलब तोड़ देता है जला देता है देखो सबूत मिटाने की कोसिस यहाँ पे देखो उन्होंने ऐसा नहीं किया Mr. Elliot F Society से मना कर देते हैं कि यार वो मैं काम नहीं करूँगा उन्हें खबर मिलती है कि वो काम F Society के जो main persons है जो काम कर रहे हैं उन्होंने उस काम को अंजाम दे दिया है तो ऐसा उन्होंने खबर में पता चलता है यह message आता है mask पहने हुए news वगरा पे हर जगा यह जो खबर ह वो highlight हो जाती है देन आगी अब वो जानने की कूसिस करते हैं कि वास्तम में यह society है क्या और दुबारा वो जो टीम उन्होंने छोड़ी थी उनके पास जाते हैं और वहां अगली target के बारे में उनसे discuss करते हैं और अगली target के बारे में discuss करने के साथ साथ यहां उन्हें कुछ terms भी जानने को मिलती हैं जैसे कि आप यहां पढ़ सकते हैं malware coders guys malware coders क्या होते हैं आपने सुना हुआ कि malicious जो software है उसे malware बोला जाता और software को malicious बनाने के लिए कुछ codes लिखे जाते हैं तो malware coders वही लोग होते हैं जो किसी भी genuine software को malicious बना देते हैं अपनी coding की मदद से या उसके स पार में बातचीत होती हैं उसके बाद उसका target होता है like यह जो mister Elliot है यह कोसिस करते हैं जिस व्यक्ति से यह drugs लेते हैं मतलब इन्हें addicted यह person होता है mister Elliot तो exactly इस तरह की भी चीज़े इसमें दिखाए गई है तो जो बच्चे है उनके लिए तो suitable नहीं है वो सारी चीज़े इरिक्षन वगएरा तो उस बंदे को पकड़वाने की यहां पर वो कोसिस करते हैं जिससे यह खरीदते हैं drugs वगएरा और देखो इसका email जानकर ना मुझे बड़ा interesting सा लगा है इसने अपना जो email पे नाम रखा हुए वो है big puppy 6969 और इसका password भी बड़ा आसान सा था कर लिया क्योंकि जब वो बातचीत करते हैं तो कुछ ऐसे hints हमें मिल जाते हैं कि उनका password क्या हो सकते हैं तो यहां आप देख सकते हैं कि couple of hours की timing के बाद उसके tweet वगएरा यह सारी चीजे निकाल लेते हैं और किस तरह के उन्होंने tweet कर रखे हैं किस तरह से वो बात करते हैं यह पूरा capture कर लेता है और photographs वगएरा भी उनके जो हैं पूरा एक मतलब file तयार कर लेता है उनके नाम की और यह file बनाके जो पुलिस की जो website है उस पे load कर देता है anonymous बनके यह mystery rate करते हैं और उसे पकड़वा देते हैं मतलब जिस बंदे से वो drugs वगएरा लेते हैं उसे वो प burners पहले narrow करके burner का इस्तिमाल है या अभी बहुत सारे जो CD DVD burners है आप उनका इस्तिमाल कर सकते हैं तो यह CD DVD में करके burn कर लेता है अब उसके बाद कुछ टाइम बाद आप देखेंगे कि वो hospital पहुंच जाते है hospital इसलिए और उसके लिए आपको जो story है वो देखनी है और यहां पे क्या है कि यहां पे वो देखते हैं कि जस्त उनकी जो school friend थी उसका boyfriend होता है उसे वो capture करने की कोसिस करते है और वो जैसे कि आपने देखा होगा first part में वो बोलते हैं कि यार यह एकदम होती है आदमी है इसकी बातों में मुझे अच्छा नहीं लगता पर कोई नहीं तो उसके पास एक email आता है वो उसे चेक कर रहा होता है and suddenly रास्ते से वो एक cd खरीद लेता है जो कि free में मिल रही होती है तो guys यहीं देखो एक बहुत अच्छी चीज जानने का मौका मिल रहा है कि free में कोई भी चीज मिल रहे है तो कुछ ना कुछ reason होगा उस cd के अ आसानी से कोई उनके जाल में फस जाए तो उन्हें एक message भेशता है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो तो उस message के चकर में वो बंदा trap में फस जाता है उसके में और cd जब भी लगा के दिखता है तो cd के अंदर जो codings थी वो run हो जाती है और उस coding की वज़ा से आप cd के access हुई है guys कोई नई चीज नहीं हो रही है चीजे वही है लेकिन बात है इस्तमाल करने का तरीका उन्होंने किस तरह से उन चीजों का इस्तमाल गया है तो उस trojan के मदद से कैमरे पे वो on कर देता है और recording तियार कर लेता है चैनीज भासा में हमें कुछ लिखा हुआ है और सभी के बाद आप देखो एक line यहां पे लिखी हुई है debugging actually all about finding the bug तो अगर एक बात आती कि debugging किसे गहते है तो debugging का मतलब होता है bugs को निकालना बग यानी की कमिया कोई भी कमिया जो है तो exactly जो Mr. Elliot है जैसे कि मैंने बताया वो hospital पहुँच जाते है तो hospital में आप क्योंकि वो drug addicted बंदा होता है तो उसे अपनी जो record है वो साफ करने होते है इसके लिए वो टार्गेट बनाता है hospital का जो main IT firm का head होता है उसे और वो क्या करता है कि उसके account को वो capture कर लेता है जैसे कि आप यहां देखेंगे William Highsmith वो बोलता है कि यार यह अपने आपको IT department का head बोलता है और password इस इसकी salary बस इतनी कम है वैसे IT department का head है और उसके बाद वो कहता है कि मतलब जो hospital का record होता है उसमें पहुंचने के लिए वो कुछ viruses का इस्तिमाल करता है जैसे कि आप यहां पर देखेंगे मैं clear दिखा देता हूँ ठीक है और क्योंकि उसका जो scanner होता है बहुत low quality का virus scanner है जो वो इस्तिमाल करता है तो यहां पर आप देखेंगे sql oledb database की file है और इसमें virus का name दी side में लिखा हूँ है फिर msa.28.tlb तो इस तरह की जो file है उनमें कौन-कौन से viruses है वो वहां पर लिखे हूँ है क्योंकि low quality का वो होता है तो इसलिए वो उन चीजे को detect नहीं कर पाता और इ यह Mr. Elliot Elderson का काम होता है यहां पर इसी के बाद second chapter में आपको बताऊंगा next जो हमारा part आएगा उसी में फिलहाल के लिए इतना ही तब तक के लिए दिखते रहे गाई यूट्यूब चैनल मास्तों सीन इधी कला कि थैंक्यू फ्रेंट्स बूद्स बूद्स